हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से एटी क्लास में स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए लेकर आ गया हूँ हास्य रस, जो कि 100 परसेंट श्योर है आपके एग्जाम में पूछेगा। आप किसी भी बोर्ड एग्जाम में हो या किसी भी एग्जाम में हो, किसी भी बोर्ड से पढ़ते हैं, आपके एग्जाम में हास्य रस पूछता ही पूछता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ से संबंधित रिलेटेड वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। यदि चैनल पर फर्स्ट है जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छी लगे लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर करना। मैं स्टार्ट करता हूँ हास्य रस। हास्य रस एक अस्थायी, पहले ऐसे समझ लीजिए, हास्य रस का मतलब एक ही समझ लीजिए कि हास्य रस किसी भी व्यक्ति को देखकर यदि हंसी उत्पन्न हो तो उसे हास्य रस कहते हैं। मैं शॉर्ट फॉर्म में पहले बताया हूँ, आपको रटना नहीं है। सबसे पहले समझ लीजिए कि हास्य रस किसी भी व्यक्ति को देखकर यदि मन में हंसी उत्पन्न हो तो उसे क्या कहते हैं, हास्य रस। मैं स्टार्ट करता हूँ और लिखना आपको, आप किस तरह लिखेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हास्य रस एक अस्थायी भाव हास्य है। हास्य रस का एक अस्थायी भाव हास्य है। किसी व्यक्ति के विकृत रूप, आकार, वेशभूषा आदि को देखकर हृदय में जो विनोद का भाव उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहते हैं। बस यहीं तक आपको लिखना है। क्या लिखेंगे? यदि किसी भी व्यक्ति को देखकर मन में हंसी उत्पन्न हो, वेशभूषा को देखकर मन में हंसी उत्पन्न हो तो उसे हास्य रस कहते हैं। आप चाहो इसको भी लिख सकते हो। यदि हास्य नामक अस्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से पुष्ट होता है तब हास्य रस की उत्पन्न होता है। फिर से देख लीजिए आप इसे, क्या विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से जो पुष्ट होकर उत्पन्न होता है उसे हास्य रस कहते हैं। फिर से एक बार देख लीजिएगा, यदि हास्य नामक अस्थायी भाव विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से पुष्ट होता है तब हास्य रस का उत्पन्न होता है। देखिए हास्य रस का आप दोनों में से एक ही लिखिएगा, अगर आपको याद हो जाता है दोनों लिख देंगे तो आपको तब भी नंबर मिलेगा, तब भी नंबर मिलेगा। आप इतना अगर लिख देंगे तब भी आपको पूरा नंबर मिलेगा। लेकिन इतना ही नहीं, आपके एग्जाम में किस तरह आएगा कि हास्य रस और करुण रस में से कोई एक का परिभाषा और उदाहरण लिखिए। आपके एग्जाम में इस तरह आएगा और आपको चार नंबर पक्का करके ही जाएगा। देख लीजिए आपके कहीं कहीं चार नंबर, कहीं कहीं तीन नंबर पूछता है, तो आपके एग्जाम में कैसे पूछेगा ये आपको एग्जाम के ऊपर का है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, इसका उदाहरण क्या है, इसका उदाहरण क्या लिखेंगे, दो नंबर मिलेगा उदाहरण में यदि आप उदाहरण सही लिख देते हैं। देखिए, शीश पर गंगा हंसै, शीश पर गंगा हंसै, भुजन भुजंगा हंसै, देख लीजिएगा ध्यान से, हंसै, हास ही को दंगा भयो, हास ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में। तो इसमें भी हंसी नामक एक हृदय में भाव उत्पन्न होता है तो उसे क्या कहते हैं? हास्य रस कहते हैं। फिर से देख लीजिए, शीश पर गंगा हंसे, भुज यानी भुजंगा हंसे, हास ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में। बस लास्ट उदाहरण है, बहुत ही छोटा उदाहरण लिया हूँ, इसे आप लिख सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। बस आपका टाइम कुछ ही दिन और बचा है, तो आपकी अब ज़बरदस्त तैयारी स्टार्ट कर दिया गया आपकी इस चैनल पर। नाना वाहन नाना वेशा, विहसे शिव समाज निज देखा। आप चाहे इसको याद कर लीजिए, चाहे इसको याद कर लीजिए, दोनों में से आप कोई एक ज़रूर याद कर लीजिए, क्योंकि अब समय बहुत ही कम बचा हुआ है। अब अगला वीडियो आपका संदेह अलंकार पर मिलने वाला है। बस वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, लाइक और शेयर दोस्तों में ज़रूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।